गुड मॉर्निंग चिल्ड्रेन आज हम Hindi Vyakaran चैप्टर सिक्स वचन का अध्ययन करेंगे। वचन का अर्थ है संख्या। वचन से हमें प्राणी या वस्तु के एक या एक से अधिक होने का पता चलता है। जैसे चित्र में लड़का, तोता, केला से हमें उनकी संख्या के एक होने का पता चलता है कि एक लड़का है, एक तोता, एक केला के बारे में बताया जा रहा है। यहाँ लड़के, एक से अधिक लड़के हैं, एक से अधिक तोते तथा एक से अधिक केले हैं। इनसे हमें इनकी संख्या एक से अधिक होने का पता चलता है। तो वचन से हमें प्राणी या वस्तु के एक या एक से अधिक होने का पता चलता है। तो बच्चों, वचन किसे कहते हैं? शब्द के जिस रूप से किसी वस्तु, व्यक्ति या प्राणी के एक या एक से अधिक होने का बोध हो, उसे वचन कहते हैं। वचन कितने प्रकार के होते हैं? वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन, बहुवचन। एक वचन शब्द के जिस रूप से किसी वस्तु, व्यक्ति या प्राणी के एक होने का पता चले, उसे एक वचन कहते हैं। जैसे कौवा, खिलौना, बंदर, लड़की आदि। बहुवचन। बहुवचन मतलब एक से अधिक। तो शब्द के जिस रूप से किसी वस्तु, व्यक्ति या प्राणी के एक या ए, एक से अधिक होने का पता चले, उसे बहुवचन कहते हैं। यहाँ एक से अधिक तोते हैं, पुस्तकें, दो पुस्तक है अर्थात एक से अधिक है, पुस्तकें, लड़कियाँ, औरतें, तितलियाँ, कुत्ते आदि। ये गिनती में एक से अधिक है तो इसे हम बहुवचन कहते हैं। तो बच्चों, वचन से हमें संख्या का पता चलता है, एक वचन से एक संख्या का पता चलता है और बहुवचन में एक से अधिक संख्या का पता चलता है। जैसे पुस्तक, पुस्तकें, घोड़ा, घोड़े, चूहा, चूहे।
माला, मालाएँ। इसी प्रकार यहाँ दिए गए शब्दों के एक वचन और बहुवचन पढ़ेंगे। चिड़िया, बहुवचन होगा चिड़िया। लड़की, लड़कियाँ। टहनी, टहनियाँ। जलेबी, जलेबियाँ। घोड़ा, घोड़े। बेटा, बेटे। बच्चा, बच्चे। कमरा, कमरे। पौधा, पौधे। झूला, झूला का बहुवचन झूले। मछली, मछलियाँ। कहानी, कहानियाँ। लड़का, लड़के। चश्मा, चश्मे। गमला, गमले। आँख, आँखें। कलम, कलमें। इस प्रकार हम शब्दों के एक वचन, शब्दों के बहुवचन बनाते हैं। Thank you children.